गुड इवनिंग, नमस्कार आप सभी को। मैं अतुल कुमार शर्मा आप सभी का अपने YouTube channel free chemistry by Sharma ji पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। स्टूडेंट्स, आज हम लोग क्लास एलेवेंथ, ट्वेल्थ और साथ ही साथ विभिन्न प्रकार की कंपटीशंस में पूछा जाने वाला रसायन विज्ञान का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, जिसका नाम है मेंडलीफ की आवर्त सारणी। एलेवेंथ की केमिस्ट्री में थर्ड यूनिट के अंतर्गत ये आने वाला बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है और आज हम लोग इसको जानेंगे, इससे संबंधित विभिन्न प्रकार के टॉपिक्स का अध्ययन करेंगे। तो ऐसे सभी स्टूडेंट्स जिन्होंने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि मेरे द्वारा जो भी वीडियोज अपलोड की जाए उनका नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले प्राप्त हो सके। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं मेंडलीफ की आवर्त सारणी। बच्चों, मेंडलीफ की आवर्त सारणी को प्रस्तुत किए जाने से पहले मैंने आपको अपनी प्रीवियस वीडियो में बताया था कि कुछ अन्य वैज्ञानिक भी हैं जिन्होंने मेंडलीफ से पहले आवर्त सारणी को प्रस्तुत करने में अपना योगदान दिया था, जिनमें सबसे पहले नाम आता है डोबेराइनर का। डोबेराइनर का डोबेराइनर ने बच्चों एलिमेंट्स को, तत्वों को क्रमबद्ध तरीके से प्रस्तुत करने के लिए अपना एक नियम प्रस्तुत किया था, जिसको डोबेराइनर त्रिक सिद्धांत कहते हैं। आप लोग मेरी पिछली वीडियोज में जाकर के डोबेराइनर का त्रिक सिद्धांत देख सकते हैं। इसके पश्चात बच्चों एक अन्य वैज्ञानिक का जिक्र आता है जिसको हम लोग न्यूलैंड कहते हैं। इन न्यूलैंड नामक वैज्ञानिक ने भी एलिमेंट्स को, तत्वों को एक क्रम से व्यवस्थित करने के लिए अपना एक सिद्धांत, एक नियम प्रस्तुत किया था, जिसको न्यूलैंड का अष्टक सिद्धांत कहते हैं। किंतु इन दोनों के सिद्धांत, इन दोनों के तरीके, इन दोनों के नियम बच्चों पूरी तरीके से सही ना हो पाने के कारण बच्चों इनके सिद्धांत को इतनी अधिक मान्यता नहीं मिल पाई। फिर बात आती है बच्चों मेंडलीफ की। मेंडलीफ ने उस समय ज्ञात, जिस समय मेंडलीफ का समय था, उस समय बच्चों कुल सत्तावन तत्वों को ज्ञात किया जा चुका था। मेंडलीफ के समय आपसे पूछा जाए कि कितने तत्वों की खोज हो चुकी थी, तो बच्चों कुल सत्तावन तत्वों की खोज की जा चुकी थी। मेंडलीफ ने क्या किया, अपने समय में ज्ञात सत्तावन तत्वों को बच्चों क्रम से व्यवस्थित करके एक नया आधार प्रस्तुत किया सारणी को बनाने के लिए। मेंडलीफ रूस के रहने वाले थे और रूस के रहने वाले जो भी व्यक्ति हैं उनको रशियन कहा जाता है। क्या कहते हैं बच्चों? रशियन कहा जाता है। इसीलिए मेंडलीफ कैसे वैज्ञानिक थे? रशियन वैज्ञानिक थे। इतनी बात बच्चों क्लियर हो गई। यहाँ तक किसी को कोई समस्या हो तो आप लोग कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो मेंडलीफ से पहले डोबेराइनर का त्रिक सिद्धांत आया, न्यूलैंड का अष्टक सिद्धांत आया, लेकिन इनको उतनी अधिक मान्यता प्राप्त नहीं हुई जितनी मेंडलीफ के द्वारा प्रस्तुत की गई आवर्त सारणी को हुई। मेंडलीफ रूस के रहने वाले थे, इसीलिए मेंडलीफ को रशियन वैज्ञानिक भी कहा जाता है। इन्होंने अपने समय में ज्ञात सत्तावन तत्वों को बच्चों एक क्रम से व्यवस्थित किया। बच्चों मेंडलीफ ने जब इन तत्वों को व्यवस्थित किया उस समय का जो समय है बच्चों वह अठारह सौ उनहत्तर से अठारह सौ इकहत्तर, अर्थात अठारह सौ उनहत्तर से अठारह सौ इकहत्तर तक बच्चों इन्होंने अपनी सारणी बनाई और जिसमें उन्होंने सत्तावन तत्वों को एक क्रम से व्यवस्थित किया। क्रम क्या था, व्यवस्थित करने का तरीका क्या था, किस आधार पर उन्होंने इन तत्वों को व्यवस्थित किया, अब हम लोग उन तत्वों को व्यवस्थित करने के तरीके को समझते हैं। यहाँ तक सारी बातें स्पष्ट हो गई हो तो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। मेंडलीफ ने बच्चों जिस समय अपनी यह सारणी प्रस्तुत की उस समय बच्चों परमाणु क्रमांक मैं यहाँ पर नोट किए देता हूँ, परमाणु क्रमांक, परमाणु भार, इसके साथ साथ समस्थानिक और समभारिक मैं यहाँ पर नोट किए देता हूँ, समस्थानिक और समभारिक आदि सब की खोज की जा चुकी थी। परमाणु क्रमांक, परमाणु भार, समस्थानिक और समभारिक आदि की खोज की जा चुकी थी। तो मेंडलीफ ने क्या किया बच्चों, तत्वों के परमाणु भार को बच्चों प्राथमिकता दी। उन्होंने तत्वों के परमाणु भार को चुना और परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, आगे डैश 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 लगा देता हूँ। बच्चों, मेंडलीफ ने तत्वों के परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम में, मैं यहाँ पर लिखता हूँ, तत्वों का बढ़ता परमाणु बढ़ता परमाणु भार। एक एक पॉइंट को समझना, अपनी बातों को स्पष्ट कर लेना। तो मेंडलीफ ने किसको आधार माना बच्चों? परमाणु भार को आधार माना और तत्वों को उनके बढ़ते हुए परमाणु भार के क्रम में व्यवस्थित कर दिया। यहाँ तक सारी बातें समझ में आ गई। मेंडलीफ ने किसको आधार माना? परमाणु भार को आधार माना और परमाणु भार को आधार मान करके तत्वों को उनके बढ़ते हुए परमाणु भार के क्रम में बच्चों उन्होंने व्यवस्थित कर दिया। जब परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम में बच्चों तत्वों को व्यवस्थित किया गया तो उन्होंने क्या देखा? पॉइंट नोट करने वाले है यहाँ पर। उन्होंने देखा कि जब तत्वों को उनके बढ़ते हुए परमाणु भार के क्रम में व्यवस्थित किया गया तो एक निश्चित अंतराल के बाद, निश्चित अंतराल के बाद, निश्चित समय के बाद बच्चों जो तत्व थे उनके गुणों में पुनरावृत्ति होने लगी। तत्वों के गुणों में पुनरावृत्ति होने लगी। तत्वों के गुणों में मैं यहाँ पर नोट भी करता जा रहा हूँ ताकि आपको सारी बातें स्पष्ट होती रहें। पुनरावृत्ति होने लगी। पुनरावृत्ति का मतलब जैसे यहाँ पर तत्वों को रखा गया है और एक निश्चित समय के बाद मान लेता हूँ हमने एक, दो, तीन, चार, पाँच और जैसे ही छठे नंबर पर आए तो इस छठे नंबर पर जो तत्व है उसका गुण इस पहले नंबर के तत्व से मिलते जुलते मिले। क्लियर हो गई बात। इसी तरह से जो सातवां बच्चों तत्व रखेंगे उसके गुण इस दूसरे तत्व से मिलेंगे, जो आठवां होगा उसके गुण तीसरे तत्व से मिलेंगे। तो जब तत्वों को उनके परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम में बच्चों उन्होंने रख दिया तो उन्होंने देखा कि एक निश्चित अंतराल के बाद बच्चों तत्वों के गुणों में पुनरावृत्ति होने लगी। जब उन्होंने ऐसा देखा कि तत्वों को उनके परमाणु भार के बढ़ते क्रम में रखने पर तत्वों के गुणों में पुनरावृत्ति होने लगी, तभी बच्चों उन्होंने आवर्त सारणी के लिए एक नियम भी प्रस्तुत कर दिया और वह नियम क्या कहलाया, मैं अभी चर्चा करता हूँ। वह नियम बच्चों कहलाया मूल आवर्त नियम। क्या कहलाया बच्चों? मूल आवर्त नियम।
अब इस मूल आवर्त नियम पर आपको एक बात याद ध्यान रखनी है, कोई आपसे पूछ सकता है कि मूल आवर्त नियम का आधार क्या है। तो मूल आवर्त नियम का आधार बच्चों क्या होगा? परमाणु भार होगा। मूल आवर्त नियम का आधार क्या होगा बच्चों? परमाणु भार होगा। क्लियर हो गई। अब उन्होंने जो मूल आवर्त नियम दिया था वो था क्या? उन्होंने बताया था कि तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुणधर्म, तत्वों के, मैं यहाँ पर पूरी बात को नोट भी करता जा रहा हूँ, इसलिए आप भी कॉपी पर अपने नोट करते रहें। तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुणधर्म, रासायनिक गुणधर्म, तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुणधर्म उनके परमाणु भारों के, उनके परमाणु भारों के आवर्ती फलन होते हैं, आवर्ती फलन होते हैं। सबसे पहले तो आपको यह नियम याद कर लेना है, बहुत ही इम्पोर्टेंट नियम है। एग्जाम में बच्चों कई बार पूछा गया है कि मूल आवर्त नियम क्या है। तो मूल आवर्त नियम क्या है बच्चों कि तत्वों के जो भौतिक और रासायनिक गुणधर्म हैं वो उनके परमाणु भारों के आवर्ती फलन होते हैं। ये किस नियम के अंतर्गत है? मूल आवर्त नियम के अंतर्गत है। अर्थात जब तत्वों को उनके परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम में हम लोग रखेंगे तो एक निश्चित समय के बाद तत्वों के गुणों में पुनरावृत्ति होगी और तत्वों के गुणों में होने वाली यही पुनरावृत्ति क्या कहलाती है? आवर्ती फलन कहलाती है। तो जब मूल आवर्त नियम भी प्रस्तुत हो गया, अब मूल आवर्त नियम जब प्रस्तुत हो गया तब बच्चों तत्वों को व्यवस्थित करना शुरू हो गया। और जब तत्वों को व्यवस्थित करना शुरू हो गया तब बच्चों जो सारणी निर्मित हुई उसको मेंडलीफ की मूल, सॉरी, मेंडलीफ की आवर्त सारणी कहते हैं। और यह आवर्त सारणी चूंकि पुरानी है इसीलिए इस आवर्त सारणी को एक नाम और भी दिया जाता है, और वह नाम क्या है? मूल आवर्त सारणी। क्या सारणी है बच्चों? मूल आवर्त सारणी। तो मेंडलीफ की मूल आवर्त सारणी या मेंडलीफ की आवर्त सारणी, इतनी बातें क्लियर हो गई। नियम क्या था इसके लिए? मूल आवर्त नियम था। किस पर आधारित था? परमाणु भार पर। चलिए अब हम लोग टेबल की ओर चलते हैं कि सारणी कैसे बनाई, किस तरीके से उन्होंने तत्वों को व्यवस्थित किया।
अब बच्चों, जो सारणी मेंडलीफ के द्वारा निर्मित की गई उसका एक संक्षिप्त रूप देख लीजिए कि उसका संक्षिप्त रूप है कैसा। देखिए, मैं यहाँ पर एक बेसिक स्ट्रक्चर ड्रॉ कर रहा हूँ और उस बेसिक स्ट्रक्चर से आप समझ जाएंगे कि आवर्त सारणी का रूप कैसा है। देखिए बच्चों, जो मेंडलीफ की आवर्त सारणी है उसका जो बेसिक रूप है वो कुछ इस तरीके से है, मैं आपके सामने बताता हूँ। ये मेंडलीफ के आवर्त सारणी का बेसिक स्ट्रक्चर है। ये स्ट्रक्चर जो मैं आपके सामने बना रहा हूँ ये मेंडलीफ की आवर्त सारणी का बेसिक स्ट्रक्चर है। एक ढांचा है जिस ढांचे में मेंडलीफ की आवर्त सारणी को बनाया गया है, जिसके अंतर्गत तत्वों को रखा गया है। इतनी बात क्लियर हो गई। अब इस पंक्ति में जो आप ये ढांचा देख रहे हैं, इस ढांचे में कुछ अपनी विशेषताएं हैं। कैसी विशेषताएं हैं मैं उसको भी बताता हूँ। कुछ विशेषताएं इस तरीके से हैं, मैं यहाँ पर लाइन खींच रहा हूँ, आप देखिएगा। ऊपर से नीचे की ओर बच्चों यहाँ पर कुछ लाइनें आएंगी। कुछ लाइनें बच्चों कैसी आएंगी, ऊपर से नीचे की ओर आएंगी। और कुछ लाइनें आप इस तरह से देख रहे हैं। मैं यहाँ पर केवल बेसिक ढांचा बना रहा हूँ, आगे आपको मैं मेंडलीफ की सारणी बना करके दिखाऊंगा। तो आप देखा है कि आपको मैंने दो तरह से स्ट्रक्चर बना करके दिखाई। एक तो इस तरह से बच्चों लाइन खींची गई इस तरीके से, और एक लाइन खींची गई ऊपर से नीचे की ओर। जब तक आप बेसिक ढांचे से परिचित नहीं होंगे तब तक मेंडलीफ की आवर्त सारणी को नहीं जान पाएंगे बच्चों। किसी भी चित्र को बनाने के लिए, किसी के बारे में समझने के लिए बेसिक जानकारी बहुत ज़रूरी है। अगर आप बेसिक जानकारी सीख लेंगे, जैसे आपने देखा होगा कि जब कलाकार कला आकृति को निर्मित करता है तो उसके लिए वो सबसे पहले स्ट्रक्चर को ड्रॉ करता है। बहुत ही आसानी के साथ, साथ आप लोग मेंडलीफ के आवर्त सारणी समझ जाएंगे। बस जो मैं पॉइंट समझाना चाहता हूँ उसको समझिएगा। तो आपने इसमें देखा कुछ पंक्तियाँ इस तरह के, इस तरीके से खींची गई, इस तरीके से, और कुछ पंक्तियाँ ऊपर से नीचे की ओर खींची गई। कुल मिलाकर के मेंडलीफ की सारणी में दो ही प्रकार की पंक्तियाँ बच्चों बनी हैं। एक पंक्तियाँ कुछ इस प्रकार की हैं जो इधर से इधर यानी बाएं से दाएं खींची गई हैं, बाएं से दाएं खींची गई हैं, और कुछ ऐसी हैं जो ऊपर से नीचे की ओर खींची गई हैं।
समझ में आ गया सबके? कुछ आप देख रहे हैं इधर के लिए इस तरह से खींची गई हैं और कुछ इस तरह से खींची गई हैं। आप देखिएगा यहाँ पर कुछ इस तरह से खींची गई हैं पंक्तियाँ बाएं से दाएं और कुछ ऊपर से नीचे की ओर है। तो बच्चों मैं आपको बता दूं यहाँ पर कुछ पॉइंट निकलने वाले हैं। आप जो इस तरह से पंक्तियाँ देख रहे हैं जो बाएं से दाएं खींची गई हैं, इन पंक्तियों को बच्चों क्षैतिज पंक्तियाँ नाम दिया गया। कैसी पंक्तियाँ नाम दिया गया बच्चों? क्षैतिज पंक्तियाँ इनको बोला गया। और इन क्षैतिज पंक्तियों की संख्या बच्चों सात है। कितनी है? सात है। बहुत ध्यान से पॉइंट को समझना। क्षैतिज पंक्तियों की संख्या कितनी है? सात है। और इन क्षैतिज पंक्तियों को एक नाम और भी दिया जाता है बच्चों। क्या नाम दिया जाता है? आवर्त दिया जाता है, जिसको इंग्लिश में बच्चों हम लोग पीरियड बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? पीरियड बोलते हैं। तो इनको हम लोग क्षैतिज पंक्तियां जो आप देख रहे हैं, जो बाएं से दाएं खींची गई हैं, इनको क्षैतिज पंक्तियां कहते हैं। और क्षैतिज पंक्तियों की जो संख्या है वो सात है। और इनको एक नाम और भी दिया जाता है। क्या नाम दिया जाता है? आवर्त या पीरियड जिनको कहते हैं। इतनी बात क्लियर हो गई। तो क्षैतिज पंक्तियां जो मैंने इधर से इधर की ओर खींची वो क्षैतिज पंक्तियां हैं। कितनी संख्या होती है? सात होती है। क्षैतिज पंक्तियों को क्या कहते हैं? आवर्त कहते हैं। अब बच्चों आगे देखिएगा, जो ऊपर से नीचे की आप पंक्ति देख रहे हैं, तो ऊपर से नीचे की ओर जो पंक्तियां आप देख रहे हैं उनको बच्चों ऊर्ध्वाधर पंक्तियां कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों उनको? ऊर्ध्वाधर पंक्तियां कहते हैं। जब तक आप लोग बेसिक स्ट्रक्चर से बुक कहते हैं कि जानकारी आपको प्राप्त नहीं होगी, तब तक बच्चों आपका ज्ञान अधूरा रहेगा। तो क्षैतिज पंक्तियां आपको मैंने बता दी हैं। एक प्रकार की पंक्तियां क्षैतिज पंक्तियां हैं और दूसरी प्रकार की पंक्तियां ऊर्ध्वाधर पंक्तियां हैं जो ऊपर से नीचे की ओर ड्रॉ करी गई हैं। अभी ऊपर से नीचे की ओर जो पंक्तियां खींची गई है इनकी संख्या कितनी है? तो इनकी संख्या बच्चों अठारह है। ऊर्ध्वाधर पंक्तियों की संख्या कितनी है? तो ऊर्ध्वाधर पंक्तियों की संख्या बच्चों अठारह है। और ऊर्ध्वाधर पंक्तियों वाली जो आप देख रहे हैं लाइन, इनको समूह बोला जाता है। क्या बोलते हैं? समूह बोलते हैं, अथवा इनको वर्ग कहा जाता है। इंग्लिश में बच्चों इनको हम लोग ग्रुप कहते हैं। इतनी बात समझ में आ गई। तो मेंडलीफ की आवर्त सारणी जो निर्मित करी गई उसमें कितने प्रकार की पंक्तियां हैं? तो बच्चों उनमें केवल दो प्रकार की पंक्तियां हैं। एक पंक्तियां क्षैतिज पंक्तियां कहलाती हैं जिनकी संख्या सात है, जिनको आवर्त भी कहा जाता है। और दूसरे प्रकार की पंक्तियाँ ऊर्ध्वाधर पंक्तियाँ हैं जो ऊपर से नीचे की ओर खींची गई हैं। इनकी संख्या अठारह है और इनको समूह या वर्ग कहते हैं। आई होप आपको यहाँ तक सारी बातें समझ में आ गई होंगी। यहाँ तक सारी बातें स्पष्ट हो गई हैं तो कमेंट्स बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएँ। अब बच्चों, अपने को जिन चीज़ों की जानकारी मिल चुकी है उनमें सबसे पहले पंक्तियों की जानकारी मिली कि मेंडलीफ के आवर्त सारणी में कितने प्रकार की पंक्तियाँ हैं। तो बच्चों दो प्रकार की पंक्तियाँ हैं। एक प्रकार की पंक्ति क्षैतिज है और दूसरे प्रकार की पंक्ति बच्चों ऊर्ध्वाधर है। क्षैतिज पंक्तियों की संख्या सात है, ऊर्ध्वाधर पंक्तियों की संख्या अठारह है। क्षैतिज पंक्तियों को बच्चों आवर्त बोला गया। क्या बोला गया? आवर्त बोला गया। और साथ ही साथ बच्चों जो ऊर्ध्वाधर हैं इनको क्या बोला गया? इनको वर्ग या समूह बोला गया। वर्ग या समूह बोला गया। यहाँ तक सारी बातें स्पष्ट हो गई। अगर ये वर्ग या समूह भी अलग-अलग बांट दिए गए, अगर ये समूह भी अलग-अलग बांट दिए गए, जैसे मेरे पास ये मार्कर है, अगर इस मार्कर के मैं दो टुकड़े कर दूं तो ये दो भागों में बट जाएगा। इसी तरह से अगर बच्चों ये वर्ग या समूह भी दो टुकड़ों में तोड़ दिए जाते हैं तो यही समूह एक अन्य नाम ले लेते हैं जिनको हम लोग उपसमूह कहते हैं। जैसे मान लेता हूँ किसी वर्ग का नाम फर्स्ट ए है और अगर इसको मैं तोड़ दूं तो बच्चों यह एक ग्रुप फर्स्ट ए वन और ये दूसरा फर्स्ट ए टू। क्लियर हो गई बात? सबके समझ में आ गया होगा कि अगर वर्ग या समूह को भी खंडों में बांट दिया जाएगा तो बच्चों इस तरीके से जो छोटे-छोटे नए खंड बनेंगे, नए समूह बनेंगे, उनको उपसमूह कहेंगे। अभी यहाँ पर केवल बेसिक जानकारी ले लीजिए, हम लोग जब आगे चलेंगे तो उपसमूह, समूह, वर्ग सारी चीज़ों की चर्चा करेंगे। तो पंक्तियाँ हम लोगों ने जान ली और हम लोगों ने क्या जाना, आगे की बात करते हैं। दूसरा जो पॉइंट हम लोग जाने हैं वो यह है कि यह आवर्त सारणी कब निर्मित हुई? जब बच्चों तत्वों को उनके परमाणु भारों के बढ़ते हुए क्रम में रखा गया। यह आवर्त सारणी कब निर्मित हुई? जब तत्वों को उनके परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम में रखा गया, तब बच्चों यह आवर्त सारणी निर्मित हुई। तो आई होप आज आपके सामने मैंने जिन पॉइंट्स को रखा है आपको वो पॉइंट समझ में आए होंगे। आप लोग वर्ग क्या होते हैं, वर्ग या समूह क्या होते हैं, इनको जान गए होंगे। आप लोग आवर्त क्या होते हैं, इनको जान गए होंगे। इन दोनों की संख्या क्या होती है, कितनी होती है, उसको जान गए होंगे। तो बच्चों, इस वीडियो में मैं इतना ही आपको बताऊंगा। अपने नेक्स्ट वीडियो में बच्चों मैं आगे की चर्चा करूंगा। मैं मेंडलीव आवर्त सारणी में जितने भी तत्व रखे गए हैं, किस प्रकार से रखे गए हैं, उन सभी तत्वों के नाम आपको याद कराऊंगा। इसलिए आप लोगों से एक बार फिर आग्रह करूंगा कि जितने भी ऐसे बच्चे जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नई से नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इस इस वीडियो में इतना ही। तब तक के लिए आप लोग घर पे रहिए, सेफ रहिए। मैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में एक बार फिर आपसे मिलूंगा। तब तक के लिए।